ये कहानी है उस तौर की जब उसे नजर अंदाज किया जा रहा था सूर्य का उदय हो चुका था उसकी जमक चारो तरब भिखर चुकी थी अब उमीदों के किरण में एक उभरते हुए सूर्य का संसार बसने वाला था लेकिन इन सपनों से पहले एक ग्रहन लग जाता है और वो ग्रहन होता है इग्नोरिस का अफसाल आता है 2021 जब सूर्या का चैन टीम इंडिया में होता है सूर्या की बल्लेवाजी को देख का आज दुनिया वर के दिकस क्रिकेटर कहते है कि सूर्या जैसा कोई दूसरा खिलाडी ही नहीं आप वो स्ट्राइक रेट देख लीजिए आप वो रंज देख लीजिए और आपकर समझ में आ जाएगा किस किसम के ये खिलाडी है और ये लीजिए पिलाली सीरीज का आज ताज किसके नाब होगा इस तरी के से आज आगास किया है पारी का सुर्या कुमार वह जदब का शॉट ये सूर्या कुमार यादफ के बल्ले से इस अपर बड़ा है यापर और शेरन मिलेंगे जिए भैथरी शॉट इट पार पैको फ्रेंग गेंग तुमार का ये पुल शॉट तूर्या कुमार यादफ कट किया शांदार तरी के से किया रूम मिला भूम मचाइं पंतिया असलाफ जाइं इस अपर दर शॉट है पीछे फील्डर बहुत दूर रह जाएंगे शायद इस गेंड के पहली दो गेंडों में सन्नाटा था उसको तोड़ने का एक ही तरीका जानते हैं सूर्य कुमार यादफ ये मुश्किल शॉट था ये बैतरी शॉट था सूर्य से थोड़ा चंद्रमा की ओर चली थी गेंड विचली पे चौका अगली गेंड पे अपना पसंदीदा श्रोक शॉट शॉट कुमार यादफ इस साइग्रेट ये देखिए डेर सो के उपर ही रहने वाले थी ब्रेक के बास भी सूर्य कुमार यादफ कहां लगाएंगे आफ फील्डर जहां भी लगाएं वो सिर्क और सिर्टर्शक कहां पे बचोगे सूर्य के ऐसी तपेशों तो गेंदबाज अक्सर मुर्जाई जाते एक बार फेर तेर वार शटक टीट्वेंड अंतराश्ट्रे में स्काय इन हाउस एक और बार नजारा दिखाते हुए पैस को खुश करते हुए इस बार पैड्स पे आये तोन बदल रहा है लेंट बदल रही है लेकिन परिणाम नहीं अंजाम नहीं प्रीस की टेफ का इस्तेमाल करते हैं अपने आपको थोड़ा सा थोड़ा से जुके हुए रहते हैं और यह देखिए तैसे हम चर्चा करी रहते हैं यह ऐसा शॉट के लिए गजब का थोड़ी फुल डली एके इन एक्स्टेंशन बाजुओं का स्कोर बोर्ट पे एक और बड़ा हिट भारत के लिए सूर्या के बैट से यह पांच वक्त इसमार थोड़ा लेक ब्रेक डालने का प्रयास कुछ गजदूर पिछले चक्के से बैक टुबैक सिक्से तीन पिछले ओवर में दो यहां तीक शुना के सामने कि अगल आप शॉड़ा रिकॉर्ट चेरा इस बार फुल तो जें तूरे कुमार यादम तराशी पे बल्ले बाजी करते हुए अप्स्टी के बहार रूम मिला उन्होंने कहा ये बैक पर थार्ट मैं के दिशा में जाएगी कि गर के जितना ही तारीष की यह उत्नी कम और जितना एनके बारे में बात किया जाया उतना ही कम के विल्टा स्थाइप किया लेरीज़ जेटल्मेंट नमन करें इस तक्वार गरें सूरिया नमसकार गरें इस्षी तक्मीट सुरिया की कहानी से हमें एक सीख मिलती है कि जिन्दगी में हालात कितने भी बत्तर क्यों ना हो लोग आप पर विलेव करें या ना करें लेकिन अगर इनसान को खुद पर विश्वास है तो एक ना एक दिन पुरी दुनिया गौर करती है